18th question है Sum of 4th and 8th term of AP is 24 4th ते 8th term का जड़ा sum है ओक इंद इक्वल दिताव है 24th Sum of 6th and 10th term is 44 6th, ते 10th term जड़ा sum है ओक इंद इक्वल है 44th Can they find first 3 terms of AP First 3 terms है पता ही अपनेनों A, A plus D, A plus 2D यानि कि तो उन्हों इक ता A जाएद इक तो उन्हों D जाएद ठीक है, देखो A4 दा formula की C, A plus 3D A8 दा formula की C, A plus 7D इक्वल टू कि इंद आगे 24th A plus A, 2A इक्वल टू 24, similarly यादर formula अप्लाई करो A6 दा क्वल होना की लग जोगा A plus 5D A10 दा A plus 9D इक्वल टू 44 A plus A, 2A 5D plus 9D 14D इक्वल टू 24 देखो तुसी, यहते 44 सी ठीक है, देखो एंदे जो A the value find करके एंदे चपुट कर दो प्लस दा 10D है तिरा आगे क्या जो है, नेक्टिल दा यहको थोड़े यहको टू A दी value आगी 24 minus 10D वो तुसी अदे चपुट करतो परस्ट equation सेकंड equation 2A दी value 24 minus 10D पुट इन सेकंड 24 minus 10D प्लस 14D equal to 44 14D जो 10D minus करोंगे तक इना जो 4D equal to 44 क्या आई है अब प्लस दा 24 है तरा के के जो है minus दा 4D equal to 20 D the value 4D के नहीं आगी 5 देखो D the value 5 अदे चपुट करतोंगे परस्ट चपुट 2A equal to 24 minus 50 2A equal to 24 minus 50 minus 26 A the value 3 equal to 26 by 2 minus 13 देखो A है के D है के अदे चपुट करतो A के नहीं minus 13 A minus 13 D के नह 5 A minus 13 D के नहीं आथोड़ 5 Solve करतोंगे पेलना था minus 13 होगी minus 13 plus 5 minus 8 होगी minus 13 plus 2 into 5 10 minus 13 plus 10 minus 3 अनस्वर होगी